यह आपके बुक है ना आपके पास fun with activity यानि हम कुछ काम करके enjoy करेंगे अब जल्दी से अपनी books open कीचे मेरे साथ और page number 11 निकालीचे ठीके अब इससे पहले आपने काफे pages मेरे साथ किये हैं मैं आपको explain करती हूँ कि आपको ये काम कैसे करना है और पहले मैं आपको समझाऊंगी और फिर मेरे जैसे मैं बताऊंगी आपको आप उसी के accordingly इसको finish करेंगे and your question is choose the correct picture and color it आपको picture choose करना है और इन letters को जो आपके नीचे दिये हैं lines में you have to complete this okay now आपके दो Q लिखे हुएं first आपका capital Q and some side वाला है आपका green में small Q Q for yes Q for well आपको नजर आ रहे हैं न ये हाँ जी तो आप इसको क्या करेंगे color इसको करेंगे picture को color अब वो हमारा P for papaya है बट पी तो हमारा exact answer नहीं है हमारी picture कर ये है ये bird है ठीके तो अब हम इसको क्या करेंगे इसको color करेंगे सुन्दर सा ठीके नाओ next one is आपका लिखा क्या है नीचे पढ़िए मेरे साथ आपका orange में लिखा है small r और आपका blue में है capital r और r for rat rat means चूहा अब आपका इसमें से rat कौन है right वाला चूहा दिखाए दे रहें आप सभी को आप इस चूहे को picture को color करेंगे और आपकी जो leaf है l है न वो तो यह हमारा exact answer नहीं है हम इसको leaf कर देंगे और नीचे आपकी lines में आप यहां पर बोल बोल के करेंगे first line में आप capital r r बोल के finish करेंगे और उसके नीची वाली line में आप r r बोल के small r को finish करेंगे okay class now this is your next page okay अब यहां पे भी हमें same पीछे की तरह करना है हमारी picture में उपर लिखा हुआ है s और small s s for क्या होता है गोट होती है कि sun है sun तो हमारा सूरज आपको दिखाई दे रहना है यह हम इस sun को color करेंगे sun दसा ठीक है और s को हम capital वाली line में finish करेंगे और small s को हम नीचे वाली line में finish करेंगे okay glass now नीचे हमारा है mango लेकिन यह m तो नहीं है और उसके बाद हमारा है यह toy toy means खिलोना तो आपका ठीक कौन सा है toy वाला है ना जो आपका खिलोना है यह आपका सही answer है तो आप इस toy को जो आपका मन कर रहा है आपको color कर देंगे और नीचे आपकी lines में आप इसको finish करेंगे कैसे finish करेंगे capital T बोल बोल के और नीचे small t बोल के इस word को finish करेंगे okay class now यह आपका क्या है बताइए चल्दी से देखे आपको पढ़ाया है ना नसरी क्लास में भी मैम ने yes unicorn आपका unicorn है यह तो you for unicorn e for parrot तो हमारा exact answer नहीं है हाँ आपका answer है unicorn तो आप क्या करेंगे अपने unicorn को क्या करेंगे आप color करेंगे okay now next आपकी है V, V for swan होता है कि V for van होता है what is the correct answer van आपकी van दिखाए देरिये screen पे आप van को color करेंगे सुन्दा सा और नीचे आप lines में बोल बोल कर capital V और small v आप इन दोनों lines को यहाँ पे finish करेंगे class okay आप देखिए आपके screen पे एक और page आगे आप 14 जिसमें आपको क्या करना है उपर क्या लिखा हुआ है जल्दी से मुझे देख के बताईए W W for whale आपकी whale होगी kite होगी answer सही बताओ जल्दी से whale होगा ना W H A L E तो whale का मतलब हमारा answer correct हमें पता लगया whale है हम kite को leaf कर देंगे कुछ ने करना है हम अपनी whale को color करेंगे okay class now उसके नीचे हमारी lines में हमें capital W को बोल बोल के finish करेंगे और नीचे small w को finish करेंगे okay now अब उसके नीचे आईए ये आपका क्या है X for leaf होगा no X for xylophone होगा yes ये आपका सही answer है xylophone आप क्या करेंगे xylophone को color करेंगे सुन्दर सुन्दर जो आपका मन हो और X को capital line के उपर line में finish करेंगे और small x को नीचे वाले line में finish करेंगे okay class